नमस्ते, मैं चंदर सेखर, आप सभी को मैं अपने चैनल डिलेजन्ट अकेडमी में स्वागत करता हूँ हम लोग बिहार एसेसी के लिए एक मैथ का स्रेज श्टार्ट किये थे जिसमें हम लोग पढ़ते एक दिन बिहार एसे सिमयाई वे मैथ का प्रिवेसर कोश्टन और उस पर अधायत मैथ का कोश्टन कर रहे हैं चली आज उस स्रेज मम लोग आगे की तरफ चलते हैं इससे पहले अगर आप मेरी चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल न भूले ताकि आपको सबसे पहले लेटेस्ट नोडिफिकेशन मिलता रहे है चली अब हम लोग कोश्टन की तरफ चलते हैं देखे हमारा कोश्टन क्या दिया हुआ है हमारा कोश्टन है यदि किसी संख्या में 21 जोड़ा जाए तो वह अपनी तिगुनी संख्या से साथ कम हो जाती है तदमसार वह संख्या कितनी है हमें क्या निकलना संख्या निकलना है तो जो हमें संख्या प्रात्थ होगी वह अपनी तिनगुनी संख्या से 7 कम होगी यानि ये किसके बराबर होगी? X के तिनगुनी से 7 कम के बराबर होगी अब देखे हम इस equation से X का value निकाल सकते हैं यहां से हमारा क्या हो जागा? यहां से हमारा हो जागा X plus 21 equal to 3X minus 7 अब देखे इस X को अगर हम उस साइड लेके जाएंगे तो हमारा plus में है तो minus में हो जागा और इस minus 7 को अगर हम इस साइड लेके जाएंगे तो minus में है तो plus में हो जागा यानि हम यहां से लिख सकते हैं इस 3x में से अगर हम x- करेंगे तो यह हमारा हो जागा 2x और इस 21 में अगर हम 7 add करेंगे तो यह हमारा क्या हो जागा 20 हो जागा यहां से हमारा x क्या निकल क्या जागा यहां से हमारा x निकल क्या जागा 14 एक समने क्या मान के रखा था संख्या और हमसे पूछ किया रहा था संख्या पूछ रहा था तो संख्या क्या निकल के आगया 14 निकल के आगया हमारा आंसर क्या निकल के आगया 14 निकल के आगया चली question समझ में आगया होगा next question पर चलते है देखे हमारा question क्या दिया हुआ है हमा है LCM City का 12 गुना है ICM किसके पराबर है HCG के 12 गुना के बराबर है और हम question में क्या दियाओ है हमे question में दियाओ है कि HCF और LCM का योग किसके बराबर है 403 के बराबर है 403 के बराबर है तो देखे हम इन दोनों equation से LCM और HCF निकाल सकते हैं अब देखें हम यहाँ LCM के जगे लिख सकते हैं 12HCF यानि यहां से हमारा हो जाएगा HCF प्लस 12HCF 12HCF equal to क्या हो जाएगा 403 हो जाएगा हम इसे add करेंगे तो यह हमारा क्या हो जाएगा यह हमारा हो जाएगा 13HCF 13HCF equal to क्या हो जाएगा 403 हो जाएगा अब देखें यहां से हमारा HCF क्या निकल क्या जाएगा हम इसे अगर 13 से काटेंगे तो यह 13 से कितने बार में जाएगा यह 13 से 3 बार में जाएगा हाथ में एक यह हो जाएगा 13 13-13 से एक बार में जाएगा यानि HCF क्या निकल किया गया 31 निकल किया गया देखें HCF 31 निकल किया गया तो हम यहां से LCM निकाल सकते हैं LCM क्या हो जागा हम इस 403 में से अगर 31 माइनस करेंगे 403 में से हम 31 माइनस करेंगे तो हमारा LCM निकल किया जागा देखें हम 400 में सा 28 माईनस करेंगे तो यह हमारा क्या थागा? 372 यानि LCM क्या निकल के आगया? 372 निकल के आगया आप देखें हमें HCF पता है, LCM पता है और हमें एक संख्या पता है तो हमसे दूसरी संख्या पूछ रहा है तो देखे एक हमारा concept होता है पहली संख्या गुने दूसरी संख्या इक्वल टू LCM गुने HCF तो देखे पहली संख्या हमारी क्या है पहली संख्या है 93 दूसरी संख्या पूछ रहा है इक्वल टू LCM क्या है LCM है 372 HCF क्या है HCF है 31 अब देखे 31 से 93 कितने बार में जागा 3 बार में हम इस 3 से अगर इसे काटेंगे तो ये 3 से कितने बार में जागा ये 3 से 1 बार में जागा साथ जो है 3 से 2 बार में हाथ में 12 12 3 से 4 बार में जागा यनि यहां से दूसरी संख्या क्या निकल के आगे 124 निकल किया गई दूसरी संक्या क्या निकल किया गई 124 निकल किया गई 124 निकल किया गया चली question समझ में आगया हुगा next question पे चलते है देखे हमारा question क्या दिया हुआ है हमारा question है किसी परिक्षा में 120 परत्यासियों द्वारा प्राप्त अंको का आउसत 35 से उतीन परत्यासियों द्वारा प्राप्त अंको का आउसत 49 से और अनुतीन परत्यासियों द्वारा प्राप्त अंको का आउसत 15 है परिक्षा में उतिर्म परत्यासियों की संख्या कितनी हैं हमें क्या निकालना है परिक्षा में 5 परत्यासियों की संख्या निकालना है अब देखी हमें कोश्चन में टोटल जो है परिक्षार्थी का संख्या दिया हो है हमें टोटल परिक्षार्थी का संख्या कितना दिया है, 120 दिया है, और हम से पूछ क्या रहा है, 5 परिक्षार्थी का संख्या पूछ रहा है, तो देखी, 5 और फेल परिक्षार्थी के संख्या का अगर हमें रेशियो पता चल जाए, तो हमें question में total संख्या दिया है, तो हम व द्यार्थी दोरा प्राप्त अंकों का उसत दिया है तो देखे हम उसत कैसे निकालते हैं उसत निकालने के लिए हम क्या करेंगे सभी भी द्यार्थी के अंकों का योग करेंगे और उनके संख्या से हम भाग देंगे तो हमारा उसत निकल के आगा रेश्यू किसका निकल क्याएगा, जो हमारा बट्टे में रहता है, यानि बट्टे में क्या है संख्या है, तो हम एलिगेशन लगाएंगे अगर आउसत में, तो नीचे जो हमारा रेश्यू निकल क्याएगा, रेश्यू किसका निकल क्याएगा, संख्या का रेश्यू निकल क जाएगा अब देखी हमें क्वेश्चन में पास का हमें उसत क्या दिया हुआ है हमें जो है पास का हमें उसत क्या दिया हुआ है उन्तालिस फेल का हमें उसत क्या दिया हुआ है फेल विद्यार्थी का हमें उसत अंक क्या दिया हुआ है फेल विद्यार्थी का हमें उसत अंक क 35 दिया है तो देखिए हम यहांallegation लगाएंगे जब हम甲e allocation लगाते हैं तो हम assimile legislation में बड़े में से हम छोटे को minus करते हैं तो देखिए 15 से 35 आए बड़ा है तो हम 35 में से 15 minus करेंगे तो यह हमारे हैं 20 हो जाएगा इस यह 49 जो है 35 से बड़ा है तो हम 49 में से अगर 35 माइनस करेंगे तो यह हमारे क्या हो जागा 4 हो जागा अब देखिए अगर हम इसे 4 से काटेंगे तो यहां से हमारा ratio क्या निकल क्या जागा 5 और fail का ratio क्या निकल क्या जागा हम इसे 4 से काटेंगे तो 20-4 से 5 बार में जागा और 4 जो है, 4 से एक बार में जाएगा, यानि ratio क्या निकल गया गया, 5 into 1 निकल कै गया, अब दिख़ें, पांस विध्यार्थी का संख्या, अगर 5 unit होगा, to fail ङार्थी का संख्या कितना होगा, एक उनिट का वैलू हो जागा 20 तो हमसे पूछ पूछ रहा है उतिन परत्यासियों की संख्या यानि पास परत्यासिय का संख्या पूछ रहा है तो देखे पास होने वाले परत्यासिय कितने पांच उनिट हमें एक उनिट का वैलू पता है तो हम यहां से 5 उनिट का वैलू निकाल सकते हैं 5 उनिट का वैलू कितना हो जागा? 100 हो जागा हमारा आंसर क्या निकल किया गया? 100 निकल किया गया? यनि पास होने वाले परत्यासी का संख्या कितना निकल किया गया? 100 निकल किया गया? चली question समझ में आगया होगा, next question पर चलते हैं देखे हमारा question क्या दिया हुआ है हमारा question है पिता की बर्तमान आयू अपने पुत्र की आयू के 3 गुने से 3 बर्स अधिक है 3 बर्स के बाद पिता की आयू पुत्र की आयू के 2 गुने से 10 बर्स अधिक होगी पीता की बरतमान आयू कितनी है हमें क्या निकलना है पीता की बरतमान आयू निकलना है अब देखी हमें कोश्चन में दिया वाए कि पीता की बरतमान आयू अपने पुत्र की आयू के तीगुने से तीन बर्स अधिक है तो हम यहाँ पुत्र के आयू कुछ माल लेते हैं हमने माल लिया कि पुत्र के आयू X बर्स है हमने माल लिया कि पुत्र के आयू X बर्स है तो देखे पिता के आयू X बर्स है तो पिता के बरतमान आयू क्या हो जागी हमें question में दियागी पुत्र के आयू के 3 गुन्य से 3 बर्स अधिक है यानि पीता के आयू हो जाएगी 3x plus का 3 बर्स पीता के बर्तमान आयू क्या हो जाएगी 3x plus 3 बर्स हो जाएगी अब देखे में question में आगे क्या दिया हुआ है हमें question में आगे दिया हुआ है कि 3 बर्स बाद पिता के आयू, 3 बर्स बाद पिता के आयू, पुत्र के आयू के दोगुन्ने से 10 बर्स अधिक होगी, अब देखें 3 बर्स बाद, 3 बर्स बाद पुत्र का आयू कितना हो जागा, बरतमान में पुत्र का आयू अगर X बर्स है, तो तीन बर्स बाद पूत्र का आयू कितना हो जागा? X प्लस का तीन बर्स हो जागा? X प्लस का तीन बर्स हो जागा? और हमें question में दिया कि तीन बर्स बाद पिता के आयू जो है पूत्र के आयू के दो गुन्य से दस बर्स अधिक है तो देखिए पिता के आयू कितना हो जागा पूत्री के आयू के दोगुन्ये से यानि 2 into x plus 3 से 10 बर्स जो है जादा हो जागा अब देखिए यहां से पिता की बर्तमान आयू निकल के आगया और 3 बर्स बाद का आयू निकल के आगया तो देखिए अगर हम इसमें से 3 बर्स माइनस कर दें तो यह दोनों आपस में बराबर हो जागा यानि हम यहां से लिख सकते हैं हम यहां से लिख सकते हैं 3x plus 3 या हम इसमें से 3 बर्स माइनस कर ले या हम इसमें 3 बर्स add कर दें तो ये दोनों आपस में बराबर हो जाएगा तो हम इसमें 3 बर्स add कर लेते हैं हम इसमें 3 बर्स add करेंगे और देखिए हम यहां गुना करेंगे तो ये हमारा हो जागा 2x plus 6 plus 10 अब देखिए हम इस equation से x का value निकाल सकते हैं ये दोनों क्या होगा आपस में बराबर होगा ये भी क्या है बर्तमान से 3 बर्स बात पीता की आई हुए और ये भी क्या है बर्तमान से 3 बर्स बात पीता की आई हुए तो देखिए हम इसे add करेंगे तो यह हमारा क्या हो जागा, प्लस का छो, और इस प्लस के छो को हम उस साइट लेके जाएगे, तो प्लस में तो माइनस में हो जाएगा, अब देखी, यहां हमारा क्या है, प्लस का छो, और इस साइट से जाएगा, तो यह हमारा हो जाएगा, यहां से हमारा क्या बच जाएग पिता की बरत्मान आयू क्या है पिता की बरत्मान आयू है तीन एक्स प्लस का तीन बर्स है तो देखिए हम यहाँ एक्स का वैल्यू पूट करेंगे एक्स का वैल्यू हमारा क्या निकल गया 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 तो देखिए हम एक्स के गया 10 पूट करेंगे तो यह हमारा हो जागा ती यह हमारा क्या हो जागा 33 यहनी पीता की परतमान आई क्या निकल गया गया 33 वर्ष निकल क्या गया हमारा आंसर क्या निकल क्या गया 33 वर्ष निकल क्या गया चलिए question समझ में आगया होगा next question पर चलते हैं देखे हमारा question क्या दिया हुआ है, हमारा question देखे किसी धंडासी को A, B, C में इस परकार बित्रित किया जाए कि A का भाग B से दुगुना हो और B का भाग C का चार गुना हो, तो उन तीनों के भागों का परसपर अनुपात क्या होगा, हमें क्या निकलना है, तो देखे हमें question म कि A का भाग B से दुगुना है, यानि B का भाग अगर एक यूनिट होगा, तो A का भाग कितना होगा, दो यूनिट, अब देखे हमें question में और क्या दिया हुआ है, हमें question में दिया हुआ है, कि B का भाग C का चार गुना है, B का जो भाग है, उस C का चार गुना है, तो हम यह से B और C का ratio निकाल सकते हैं अब देखिए C का भाग अगर 1 unit होगा तो B का भाग क्या होगा C का 4 गुना यानि B का भाग कितना होगा 4 unit अब देखिए यहां B का भाग कितना है 1 unit और यहां B का भाग कितना है 4 unit तो हम सबसे पहले B के भाग को बराबर करेंगे अब देखिए इस एक और 4 को बराबर करने के लिए हम इस एक में अगर 4 से गुना कर ले तो ये दोनों आपस में बराबर हो जाएगा अब देखे अगर हम यहाँ 4 से गुना करेंगे तो हमें इस पूरे रेशियो में 4 से गुना करना पड़ेगा हमें इस पूरे ratio में 4 से गुना करना पड़ेगा हम इस ratio में 4 से गुना करेंगे तो यहां समारा हो जाएगा 8 is to 4 अब देखे हम यहां से हम यहां से A, B और C का हम ratio निकाल सकते हैं अब देखे A अगर 8 unit है A 8 unit है तो B कितना है? B कितना है 4 unit B अगर 4 unit है तो C कितना है? एक unit तो देखे तीनों के भाग का ratio क्या निकल किया गया? 8 is to 4 is to 1 हमारा answer क्या निकल किया गया? 8 is to 4 is to 1 निकल किया गया? चली question समझ में आगया होगा next question पर चलते है देखे हमारा question क्या दिया हुआ है हमारा question है A और B की मासिक I का नपाथ 6 is to 5 है और उनका मासिक B 4 is to 3 के नपाथ में है यदि परतेक प्रतिमा 4 सर रुपए की बचत करता है तो उनकी कुल मासिक I की राशी गयात किजिए हमें क्या निकलना है? कुल मासिक I की राशी निकलना है अब देखे हमें question में क्या दिया है हमें question में A और B के income का हमें ratio दिया है हमें question में क्या दिया है हमें question में A और B के income का ratio दिया है हमें income का ratio कितना दिया है 6 is to 5 दिया है और हमें question में क्या दिया है दोनों के expenditure का ratio दिया है expenditure का ratio कितना दिया है चार इस टू तीन दिया वर और हमें कॉश्चिन में क्या दिया है कि प्रतिक प्रतिमा 400 रुपए की बचत करते हैं यानि दोनों जो है 4-400 रुपए की बचत कर रहे हैं यानि दोनों की बचत कर है बराबर हैं तो देखी हम यहाँ माल लेते हैं कि a का जो income है वो छो unit है और b का जो income है वो 5 unit है और a का expenditure है वो 4 unit है और b का expenditure है वो 3 unit है तो हम यहाँ से अगर दोनों का saving निकालेंगे तो देखे A का income 6 unit है और expenditure 4 unit है तो saving कितना हो जागा 2 unit हो जागा B का income 5 unit है और expenditure 3 unit है तो saving कितना हो जागा 2 unit अब देखे यहां से दोनों की saving क्या निकल क्या रही दो-दो unit यानि दोनों की saving बराबर निकल क्या रही और हमें question में भी दोनों की सेविंग बराबर दी हुँए चार-चार-चार-अरू-पया तो देखिए.. यहां सेविंग का निकल कर रहे हैं दोनों की दो-दो bulun यूट्टे, और हमसे पूछ रहे हैं हम से पोछ रहे हैं उनकी कुल मासिक i की रासी, तो देखी, A की मासिक i क्या है, 6 unit, और B की मासिक i क्या है, 5 unit, यानि दोनों की कुल मासिक i क्या हो जाएगी, 11 unit, अब देखे, मैं 1 unit के value पता है, तो हम यहां से 11 units का value निकाल सकते हैं, एक unit का value 200 रुपया है तो 11 unit का value क्या होजाएगा 11 unit का value होजाएगा 2200 रुपया 11 unit का value क्या होजाएगा 2200 रुपया होजाएगा यानि कुल मासी का i क्या निकल किया गया 2200 रुपया निकल किया गया हमारा answer क्या निकल किया गया 2200 रुपया निकल किया गया C की I का 20% है यदि इनकी I का कुल योग 7800 रुपया हो तो B की I कितनी होगी हमें क्या निकलना है B की I निकलना है अब देखी हमें क्या दिया हूए हमें क्या दिया हूए कि A की I का 10% किसके बराबर है b की i का b की i का 15 पर 30 के बराबर और c की i का c की i का 20 पर 30 के बराबर है अब देखी हम यहाँ से percentage से percentage काड़ सकते हैं हम इसे अगर 5 से काटेंगे तो यह 5 से 2 बार में जागा इसे 5 से काटेंगे तो यह 5 से 3 बार में जागा और इसे 5 से काटेंगे, तो ये 5 से 4 बाण में जाएगा, अब देखें, यहां से मारा क्या निकल क्या जाएगा? यहां से मारा निकल क्या जाएगा, 2A e equal to 3B e equal to 4C, अब देखें हम यहां से, हम यहां से A, B और C के income का हम ratio निकाल सकते हैं, अब देखे हमें चाहिए A तो हम A को ढखेंगे और इन दोनों को गुना करेंगे तो देखे 3 में अगर हम 4 से गुना करेंगे तो यह हमारे क्या हो जागा 12 हो जागा उसके बाद हमें चाहिए B तो हम B को ढखेंगे और इन दोनों को गुना करेंगे तो देखे, दो में अगर हम 4 से गुना करेंगे, तो यह हमारे क्या जागा 8 हो जागा, उसके बाद हमें C चाहिए, तो हम C को ढखेंगे और इन दोनों को गुना करेंगे, तो देखे, तीन में अगर हम 2 से गुना करेंगे, तो यह हमारे क्या जागा 6 हो जागा, अब देखे, ह C unit होगा तो B का income कितना होगा 4 unit और C का income कितना होगा 3 unit तो देखिए यहां से total income कितना निकल क्या जागा हम यहां से total करेंगे तो total कितना हो जागा 13 unit और हमें question में total कितना दिया है हमें question में total दिया हुआ है 7800 रुपया यानि इस 13 unit का value हमें question में क्या दिया 7800 रुपया तो हम यहां से 1 unit का value निकाल सकते है 1 unit का value क्या हो जागा 13 से 78 कितने बार में जागा 6 बार में यानि यहां से मारा हो जागा 600 रुपया हो जागा, यानि एक यूनिट का वायलू क्या निकल किया गया, 600 रुपया निकल किया गया तो हमसे पूछ क्या रहा है, हमसे पूछ रहा है, B की आए, तो देखे, B की आए क्या है, 4 यूनिट है हमें एक unit के value पता है तो हम यहां से 4 unit के value निकाल सकते हैं 4 unit के value क्या हो जागा? 2400 रुपय हो जागा हमारा answer क्या निकल की आगा? चली question समझ में आगया हुआ next question पे चलते है देखे हमारा question क्या दिया हुआ है हमारा question है A काम को 70 दिन में कर सकता है और B A से 40% अधिक कुसल है वही काम करने के लिए B को कितने दिन लगेंगे अब देखी हमें कोस्चन में क्या दिया है हमें कोस्चन में दिया है कि B A से 40% अधिक कुसल है तो हम यहां से A और B के efficiency का ratio निकाल सकते हैं देखी efficiency का ratio निकालने के लिए हम सबसे पहले क्या करेंगे इस 40 परतिसत को हम fraction में change करेंगे तो देखे 40 परतिसत को अगर हम fraction में change करेंगे तो यह हमारे क्या हो जागा यह हमारा हो जागा 2 बटा 5 यह हमारे क्या हो जागा 2 बटा 5 तो हम यहां से A और B के A और B के हम efficiency का ratio निकाल सकते हैं हम यहां से A और B के efficiency का ratio निकाल सकते हैं अब देखी हम एक question में दिया है कि B जो है A से 40% अधिक कुसल है इसका मतलब होगा कि A का efficiency अगर 5 unit होगा तो B का efficiency 5 पे 2 जादा यानि कितना होगा 7 unit होगा अब देखी दोनों के efficiency का हमें ratio पता चल गया तो हम यहां से दोनों के time का ratio निकाल सकते हैं अब देखे time का ratio क्या होगा जो हमारे efficiency का ratio होता है उसका opposite हमारे क्या होता है time का ratio होता है यानि time का ratio क्या होगा 7 to 5 होगा यानि A उस काम को अगर 7 unit समय में करेगा तो B उस काम को 5 उनिट समय में करेगा अब देखे में question में दिया है कि A जो है उस काम को 70 दिन में कर रहे है यानि 7 उनिट का value हमें question में क्या दिया है 70 दिन दिया है 7 उनिट का value 70 दिन दिया है तो 5 उनिट का value क्या हो जागा देखे 7 उनिट का value 70 दिन है तो एक यूनिट का वायलू की हो जागा, दस दिन हो जागा, तो पांच यूनिट का वायलू की हो जागा, पचास दिन हो जागा, यानि बी उस काम को कितना दिन में कर सकता है, पचास दिन में कर सकता है, हमारा आंसर क्या निकल किया आगया, पचास दिन निकल किया आगया, च दुकंदार का हमें CP क्या दिया है हमें CP दिया हुआ है कि 10 नग को 10 नग को 8 रुपय में खड़िता है 8 रुपय में खड़िता है और हमें SP क्या दिया हुआ है हमें SP दिया हुआ है कि 8 नगो को 8 नगो को 10 रुपय में बेचता है आठ नगों को 10 रुपय में बेचता है तो देखी ऐसे question में हम ये मान के चलेंगे कि हम जितना बस्तू खड़ित के लिए के आये थे उतना ही बस्तू हम बेच रहे हैं तो हम यहां क्या करेंगे सबसे पहले बस्तू के संख्या को बराबर करेंगे अब देखी यहां क्या है 10 बस्तू है और यहां क्या है 8 बस्तू है तो हम सबसे पहले इन दोनों को बराबर करेंगे अब देखी इन दोनों को बराबर करने के लिए हम क्या कर सकते हैं अगर हम 10 में 4 से गुना कर ले तो यह हमारा कितना हो जागा 40 हो जागा और 8 में अगर हम 5 से गुणा कर ले तो यह हमारे क्या हो जागा 40 हो जागा अब देखिए अगर हम यहां 4 से गुणा करेंगे तो हमें यहां भी 4 से गुणा करना पड़ेगा यानि हमें दोनों साइड 4 से गुणा करना पड़ेगा अगर हम यहां 5 से गुणा करेंगे तो हमें दोनों साइट पांच से गुना करना पड़ेगा. तो देखे, यहां से, यहां से, CP क्या हो जाएगा? अगर हम इसमें 4 से गुना करेंगे, तो यह हमारा हो जाएगा, यह हमारा हो जाएगा, 40 नग कितने रुपय में? 32 रुपय में? और हम यहां, अगर 5 से गुना करेंगे, तो यह हो जाएगा, 40 नग कितने रुपय में? 50 रुपय में. अब देखे, CP जो है, 32 रुपय है, और SP क्या है, 50 रुपय है. तो देखे, यहां लाब कितने का हो रहा है? यहां लाब कितने का हो रहा है? यहां लाव हो रहा है 18 रुपया का कितने पर 32 पर गुने हम 100 करेंगे तो लाव पर 30 निकल के आ जाएगा अब देखिए हम इसे हम इसे 4 से काट सकते हैं अगर 4 से काटेंगे तो यह 4 से कितने बर में जागा यह 4 से 25 बर में जागा और ये 4 से कितने बर में जागा, 8 बर में, अब देखे, हम इसे 2 से काट सकते हैं, ये 2 से 4 बर में जागा, और ये 2 से कितने बर में जागा, 9 बर में, अब देखे, हम यहाँ गुना करेंगे, अगर 25 में 9 से गुना करेंगे, तो ये हमारे क्या हो जागा, ये हमारे हो जागा, हान यहांना उख्ता से कितने परमें जागा? 25 सैट चार चार से परमेंगा, बीस चार चार Islamic H यानी यहां से हमारा že100 308 ५ॉइंट पॉइंट दो पांच परतिसत निकल किया गया चली कोश्चन समझ में आ गया हुआ नेक्स कोश्चन पर चलते हैं देखे मारा कोश्चन क्या दिया हुआ है मारा कोश्चन एक व्यक्ति के पास सोला हजार रुपया थे उसने इसमें से कुछ धनासी चार परतिसत और सेश पर उधार दी यदि एक बर्स में उसे कुल साथ सो रुपया ब्याज के रूप में मिले हो तो चार परतिसत पर उधार दी गई धनासी कितनी थी हमें क्या निकलना चार परतिसत पर उधार दी गई धनासी निकालना है अब देखे हमें कोश्चन में प्रिंस्पल कितना दिय तोटल हमें SI दिया हो है 700 रुपया और 700 रुपया का SI कितने टाइम में मिल रहा है एक बर्स में मिल रहा है तो हम यहां से overall बार्सिक rate of interest निकल सकते हैं अब देखिए 700 रुपया का ब्याज मिल रहा है कितने पर 16,000 रुपया पर गुने 100 करेंगे तो हमारा क्या निकल क्या जागा बार्सिक rate of interest निकल क्या जागा over all आप देखे हम यहाँ से 2 0 से 2 0 काट सकते है हम इस 1 0 से 1 0 काट सकते हैं आप देखी अगर हम इसे 2 से काट ले हम इसे 2 से काट ले तो 70 जो है 2 से 35 बार में जाएगा और 16 दो से 8 बन में जाएगा यानि यहां से मारा overall rate of interest क्या निकल किया गया 35 बटा 8 पर 30 निकल किया गया आप देखी हमें question में दिया हुआ है कि कुछ धन्दासी को 4 पर 30 के दर से दे रहे 6 धन्दासी को 5 पर 30 के दर से दे रहे तो overall उसे rate of interest कितना प्राप्थ हो रहा है यानि उसका overall rate of interest कितना हो जा रहा है 35 बटा 8 पर 30 तो देखी हम यहां से allegation लगाएंगे तो जो हमारा नीचे ratio निकल किया गा ratio किसका निकल किया गा हम rate of interest किस पर count करते है principle पर यानि बटे में क्या है principle में है तो हम यहां जब allegation लगाएंगे तो जो हमारा नीचे ratio निकल किया गा ratio किसका निकल किया जागा principle का निकल किया जागा अब देखी हम यहां calculation को असानी करने के लिए यहां बटे में क्या है 8 है तो हम सभी जगे 8 से गुना कर लेते हैं अब देखी हम यहां भी 8 से गुना करेंगे यहां भी 8 से गुना करेंगे और हम यहां भी 8 से गुना करेंगे अब देखी यह 8 से हमारा 8 कर जाएगा हम यहां allegation लगाएंगे तो जब हम allegation लगाते हैं तो बड़े में से छोटे के minus करते हैं तो देख Schweiz हम यहां around 5 से गुणा करेंगे तो यह कितना हो जागा 40 हो जागा 40 में से 35 – माइनेस करेंगे यह हमारा हो जागा 5 और यहां हम गुणा करेंगे तो यह हमारा कितना हो जागा 32 होजागा तो देख। 35 में से 32 माइनस करेंगे तो यह हमारा कितना हो जागा 3 हो जागा अब देखी 4 पर तिसद पर अगर 5 उनिट धंडासी उधार दिया होगा तो 5 पर तिसद पर कितना उधार दिया होगा 3 उनिट यानि यहां से टोटल कितना हो गया यहां से total हो गया 8 unit धन्दासी यहां से total कितना हो गया? हम यहां लिख लेते हैं यहां से total कितना हो गया? यहां से total हो गया 8 unit धन्दासी जबकि हमें question में total धन्दासी कितना दिया है? 16,000 रुपया हमें question में total धन्दासी कितना दिया है? 16,000 रुपया यानि इस 8 unit का value हमें question में 16,000 रुपया दिया हुआ है तो हम यहां से 1 unit का value निकाल सकते हैं 1 unit का value कितना हो जागा 2,000 रुपया और हमसे पूछ क्या रहा है हमसे पूछ रहा है कि 4% पर उधार देगे धंडासी कितनी है तो देखें 4% पर कितना धंडासी उधार देगे 5 unit हमें 1 unit का value पता है तो हम यहां से 5 unit का value निकाल सकते हैं 5 unit का value क्या हो जागा? 10,000 रुपया हो जागा हमारा answer क्या निकल गया गया? 10,000 रुपया निकल गया गया? चलिए question समझ में आ गया होगा आज के लिए तना ही फिर मिलते next class में अगर class अच्छा लगे तो class को like करेगा अगर आप नेरे channel पर नए हो तो channel को subscribe करेगा और class को अपने दोस्तों के साथ share करना बिल्कुल मत भूलेगा चलिए, bye bye